Hello friends, welcome to my channel Study With Kartik. Today we'll study maths fractions. Let's continue from the previous video. Like and unlike fractions. आज हम लोग like और unlike fractions के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर चार पिक्चर और ये सारे इक्वल शेप के हैं, ये सारे इक्वल शेप के हैं। These are all, these all are equal. और ये सारे, ये सारे पिक्चर या फिगर एक ही इक्वल पार्ट में डिवाइड किए गए। यहाँ पर भी चार है, यहाँ पर भी चार इक्वल पार्ट्स है, यहाँ पर भी चार और यहाँ पर भी चार। लेकिन यहाँ पर इसमें है कि यहाँ पर अलग-अलग न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर सेम है। इसे हम लोग कहते हैं like Fractions। इसमें यहाँ पर वन बाई फोर है, यहाँ पर न्यूमरेटर अलग होने से कुछ नहीं होगा। यहाँ पर अगर डिनोमिनेटर सेम है या अलग है तो फिर वो like Fractions होगा। अगर डिनोमिनेटर सेम है तो फिर वो like फ्रैक्शन है, और अगर डिनोमिनेटर अलग है तो वो Unlike फ्रैक्शन है। इसमें इस फिगर में वन बाई फोर है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर एक हो गया, यहाँ पर एक ही पार्ट शेडेड है इसलिए यहाँ पर वन बाई फोर होगा। यहाँ पर दो पार्ट शेडेड है इसलिए यहाँ पर टू बाई फोर। और ये जो फोर है वो इक्वल पार्ट्स बताता है, ये फोर इक्वल पार्ट्स बनाते हैं, मतलब कि ये डिनोमिनेटर है और ये बताता है कि कितने पार्ट्स है। और इसमें टू बताता है पार्ट शेडेड, कितना पार्ट शेडेड है या कलर्ड है वो ये न्यूमरेटर बताता है जो ऊपर में रहता है, और जो नीचे रहता है वो डिनोमिनेटर होता है। पार्ट शेडेड। और इसमें थ्री बाई फोर है, इसमें थ्री बाई फोर इसलिए क्योंकि तीन पार्ट शेडेड है और चार इक्वल पार्ट्स है। इसमें फोर बाई फोर, इसमें सारे के सारे पार्ट शेडेड है और यहाँ पर चार इक्वल पार्ट्स है तो फिर हम लोग डिनोमिनेटर में चार लिखेंगे और फिर न्यूमरेटर में भी चार लिखेंगे क्योंकि चार इक्वल पार्ट शेडेड है, क्योंकि चार पार्ट शेडेड है। These are like fractions as they have the same denominator. यहाँ पर चारों में एक ही डिनोमिनेटर सेम ही है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर भी चार है, थ्री वन बाई फोर में भी चार है, टू बाई फोर में भी चार है, थ्री बाई फोर में भी चार है और फोर, फोर, फोर बाई फोर में भी चार है, इसलिए ये हो गया like fraction. Now we'll study about different denominator. Now we'll study about unlike fraction. अब हम लोग Unlike Fractions के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर चार इक्वल पार्ट्स है, इसमें दो इक्वल पार्ट्स और इसमें तीन, three equal parts, three parts, इसमें टू पार्ट्स और इसमें चार पार्ट्स। इसमें चार है, इसमें दो है और इसमें तीन है। लेकिन ये जो like Fractions है उसमें चारों पार्ट्स में चार ही पार्ट्स है, चारों फिगर में चार ही पार्ट्स है, इसलिए ये like फ्रैक्शन हो गया।
ये इसलिए लाइक फ्रैक्शन हो गया क्योंकि यहाँ पर डिनोमिनेटर सेम रहेगा, डिनोमिनेटर इक्वल पार्ट्स बताते हैं। फोर पार्ट्स इसमें, इसमें टू पार्ट्स और इसमें थ्री पार्ट्स, और यहाँ पर एक पार्ट है तो हम लोग इसे वन बाई फोर लिखेंगे, इसे लिखेंगे हम लोग वन बाई फोर। यहाँ पर एक, यहाँ पर भी एक पार्ट से दे दे, इसलिए हम लोग लिखेंगे वन बाई टू। यहाँ पर दो पार्ट है और वन पार्ट से दे दे, इसलिए हम लोग इसे लिखेंगे वन बाई टू। और यहाँ पर थ्री पार्ट्स है, यहाँ पर थ्री पार्ट्स है और वन पार्ट ही, इसमें सिर्फ भी, इसमें भी एक ही पार्ट से दे दे। इसमें न्यूमरेटर अलग है, इसमें न्यूमरेटर अलग है, न्यूमरेटर डिफरेंट। इसमें लाइक फ्रैक्शन में न्यूमरेटर अलग होता है और लेकिन डिनोमिनेटर सेम रहता है। न्यूमरेटर is different, numerator अलग है और इसमें न्यूमरेटर सेम है, न्यूमरेटर is same पर इसमें डिनोमिनेटर अलग है, इसलिए Unlike फ्रैक्शन हो गया। और इसमें यहाँ पर डिनोमिनेटर अलग है, यहाँ पर चार इक्वल पार्ट्स है, यहाँ पर दो और यहाँ पर तीन। यहाँ पर फिगर सेम ही है, फिगर इक्वल ही है, लेकिन यहाँ पर डिनोमिनेटर अलग है, मतलब अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। जैसे कि इसमें चार है, इसमें दो और इसमें तीन। These are unlike fractions as they have different denominators. जो, जो फ्रैक्शन का, जो फ्रैक्शंस का, अ, डिनोमिनेटर डिफरेंट होता है या अलग होता है तो फिर उसे Unlike फ्रैक्शन कहते हैं। और फिर जो, और जो फ्रैक्शंस का डिनोमिनेटर सेम होता है उसे हम लोग Like Fractions कहते हैं। Like फ्रैक्शन सेम डिनोमिनेटर और Unlike Fractions डिफरेंट डिनोमिनेटर। ये एक टिप हो गया, Like फ्रैक्शन सेम डिनोमिनेटर और Unlike फ्रैक्शन डिफरेंट डिनोमिनेटर। ये ट्रिक, अ, इसलिए है ताकि जल्दी से फ्रैक्शन को पहचान सके कि वो लाइक है या Unlike है। So we'll study more about fractions in the next video. Please subscribe my channel and thank you for watching.